नमस्ते दोस्तों, welcome back. आज हमने लाए आप लोगों के फेवरेट परवल। आज हम बनाएंगे parwal masala parwal fry. आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी ज़रूर दबाएं ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। आप हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए।
एक कटा हुआ प्याज, कुछ अदरक, कुछ लहसुन, वन टेबलस्पून जीरे, वन टेबलस्पून धनिया, एक तेज़पत्ता, कुछ लौंग, कुछ काली मिर्ची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, कुछ दालचीनी। हमने यहाँ पर मसाला को यहाँ पर ब्लेंड कर रहे हैं। जितने सारा मसाला लिए थे प्लेट में सब यहाँ पर डाल रहे हैं। फाइन पेस्ट बनाने के लिए हम ये सब मसाला ले रहे हैं। देखिए हमारा मसाला पेस्ट बन गया है। देखिए हमने परवल को फिल अप करके इसको ऐसे टेढ़ा करके कट कर लिए हैं। हमें इसी तरह कट करना है। हम एक आलू लिए हैं, इसको कट करके पानी में डाल के रखें ताकि कलर चेंज ना हो। परवल को मैरिनेट करने के लिए हम यहाँ पर वन टेबलस्पून सॉल्ट लिए हैं, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। हमें इसको अच्छे से मसाज करना है। मैरिनेट करने के लिए हम ये सबको हाथों से अच्छे से मसाज करना है ताकि सब घुल मिल जाए। देखिए हमारा मैरिनेट हो चुका है। एक कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई में फोर टेबलस्पून ऑयल लिए हैं। इसी ऑयल में हमें परवल को फ्राई करना है। हम एक परवल को डालकर टेस्ट कर रहे हैं ताकि ऑयल गर्म हुआ कि नहीं। देखिए तेल गर्म हो गया है। अब इसमें सारे परवल को डाल देते हैं। सब परवल को डाल दिए हैं। ये परवल को हमें अच्छे से फ्राई करना है। ये परवल को अच्छे से मिक्स करके हम इसको दस मिनट तक कवर कर लेते हैं। फिर से हमें कवर को निकाल लिए हैं। अब इसको फिर से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो ऑयल में हमें फ्राई करना है जो अच्छे से मिक्स करके फिर से कवर कर लेते हैं। इसी तरह हमें करते रहना चाहिए। देखिए कैसे परवल का कलर चेंज हो गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। परवल को जिस प्लेट में मैरिनेट किए थे वही प्लेट में हम आलू को डाल रहे हैं। अब आलू को थोड़ा मैरिनेट करते हैं। सेम प्रोसेस में हमें आलू को मैरिनेट करना है। मैरिनेट करने के लिए हम यहाँ पर हल्दी पाउडर लिए हैं, थोड़ा नमक लिए हैं, थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर लिए हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके वही कढ़ाई में डालेंगे। डाल दिए। अब इसको दस मिनट तक थोड़ा फ्राई करना है ताकि आलू का फ्राई अच्छे से हो जाए तो अच्छा टेस्ट आएगा।
आलू को थोड़ा मिक्स करके इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए हमारा कलर चेंज हो गया आलू का, फ्राई भी हो गया है थोड़ा थोड़ा। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। वही एक कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई में हम यहाँ पर टू टेबलस्पून ऑयल लिए हैं, दो लौंग लिए हैं, एक तेज़पत्ता लिए हैं, छोटी इलायची दो लिए हैं और कटा हुआ प्याज लिए हैं। अब इसको अच्छे से फ्राई करना है हमें यहाँ पर। देखिए प्याज हमारा फ्राई हो गया है, ब्राउन ब्राउन भी हो गया है। अब इसमें मसाला को डालेंगे। मसाला डाल दिए। इसमें वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। हमने यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर को पानी से मिक्स करके डाले हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर तक भुनेंगे।
हमें
हमें मसाला को यहाँ पर ज़्यादा भुनना है, ज़्यादा भुनने से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, इसलिए यहाँ पर मसाला को थोड़ी देर तक फ्राई करके इसको दस मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए हमारा पानी भी सूख गया है मसाला का, मसाला भी हो गया है। अब इसमें फ्राई किया हुआ परवल और आलू को यहाँ पर डालेंगे और दोनों को मिक्स करके थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। तो बन जाएगा मसाला परवल आलू फ्राई। हमें मसाला में परवल और आलू को अच्छे से भूनना है। अच्छे से भूनने से सब घुल मिल जाएंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसको थोड़ी देर तक भुनेंगे, फिर इसको कवर कर लेते हैं दस मिनट तक, देन इसका अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए मसाला परवल आलू फ्राई हो गया है, बहुत टेस्टी बना है दोस्तों। आइए दोस्तों खाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आप इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए। हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए।
हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों for watching. Thank you for watching.